हेलो दोस्तों, तो कैसे हो? आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं someapplicationsoftrigonometry और मैं हूं आपका दोस्त, आपके साथ स्कूल के साथ भी स्कूल के बाद भी TRIGNOMETRY के ये क्वेश्चन आएंगे। और इसमें सबसे पहले नाइन चैप्टर के जो क्वेश्चन हैं, तीन से लेके चार पांच भी हो सकते हैं क्वेश्चन। तो पहले आपको बेसिक सिखाते हैं, इसमें बेसिक है क्या। इसमें दो बातों का जिक्र किया गया है। वो पहली बात क्या है, वो एंगल ऑफ एलिवेशन है, ठीक है। आपको एंगल ऑफ एलिवेशन पता होना चाहिए, ठीक। दूसरी बात क्या पता होनी चाहिए, एंगल ऑफ डिप्रेशन। दो बातें पता तो आपका आधा काम हो जाएगा। एंगल ऑफ डिप्रेशन, पहली दो बातें आपको ये पता होनी चाहिए कि एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है और एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होता है। तो एंगल ऑफ एलिवेशन जब भी बोले तो आपको ये एलिवेशन में हम क्या करते हैं, कोई चीज नीचे से ऊपर की तरफ जाती है, मतलब जो बंदा देख रहा है, ये देखो आंखें, ये काली काली आंखें या फिर पीली पीली हमारे पास आंखें, ठीक है। तो ये वो एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है, जो ऑब्जर्वर होता है वो नीचे होता है और जिस चीज को देखता है वो चीज ऊपर की तरफ होती है, ठीक है। तो वो इस चीज को देख रहा है, मान लो ये इसके टॉप को देख रहा है, ठीक है। ये लाइन थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है ना, थोड़ा ऐसे करते हैं, पूरा प्रोफेशनल लुक देते हैं इसको। पहले ये लाइन लगा दे बेटे, ये हो गई लाइन, ठीक है। लाइन सीधी लग गई, सीधी नहीं लगी कोई बात नहीं। अब इसके बाद हम लोग ये एक लाइन लगाते हैं, ठीक है। तो ये, ये लो भाई, इस चीज के ऊपर मैंने ये लाइन लगा दी, ठीक है। तो अब ये किसी चीज को देख रहा है, इसको क्या बोलते हैं हम, लाइन ऑफ साइट। क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ साइट, ठीक है। ये हो गई, ये बंदा देख रहा है। अब ये एंगल, कोई भी एंगल हवा में तो होता नहीं, ठीक है। ये एंगल कोई भी हवा में तो होता नहीं है, ठीक है। ये पूरा ऐसे बना देते हैं, ठीक है। अब ये किसी हॉरिजॉन्टल के साथ होता है ना, ठीक है। ये हमारा एक लेवल बना दिया, इससे जो ऊपर की तरफ जो ये एंगल है, यही एंगल ऑफ एलिवेशन है। यही क्या है आपका एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है। इसी को क्या बोलेंगे हम लोग, एंगल ऑफ एलिवेशन, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए एंगल ऑफ एलिवेशन कहाँ से कहाँ बनता है, नीचे से ऊपर की तरफ, नीचे से ऊपर की तरफ। क्लियर? ये बात का आपको ध्यान रखना है। जबरदस्त क्लास रहने वाली है, समझना सभी ने। अब हम दिखाते हैं angle of depression. Angle of depression कब बनता है, जब आप जैसे बुर्ज खलीफा में बैठे हो, दुबई का टावर है, वहां से किसी कार को देख रहे हो, ये टावर पहले बनाते हैं जबरदस्त सा, ठीक है। मान लो ये एक अच्छा सा टावर बनाते हैं, ये लो जी, ये ऐसे करके बना दिया हम लोगों ने एक टावर बनाते हैं पहले, ठीक है, ये बन गया टावर, ठीक है, और कोई बंदा है और इस टावर के ऊपर से किसी चीज़ को देख रहा है, ठीक है। इस ये जो टावर बनाया हम लोगों ने, टावर के ऊपर से एक बंदा देख रहा है और यहाँ पे क्या चल रही है, वो फरारी, फरारी चल रही है, फरारी। तो फरारी रोड पे चलेगी, ठीक है। ये रही, ये देखो पूरा सिनेरियो दिखाएंगे आपको। ये ग्राउंड लेवल हो गया और यहाँ पे कार सी बना देते हैं, ठीक है। कार बना दी हम लोगों ने, कार समझ लेना कौन सी कार है ये, ये मेरे को तो कुछ नहीं पता। टन टन है, बस तुम्हें दिखाना है जरा सर, हमें आपको कुछ ना कुछ सिखाना है, इसीलिए एक डायग्राम बनाना है। अब इसको आप अगर आप देखोगे ये चीज बनेगी, बंदा ये इस कार को देख रहा है, ये ऐसे देख रहा है, ठीक है। अब ये हवा में तो होता नहीं एंगल, ठीक है, ये एक इसके साथ होगा, ये इसकी लाइन ऑफ साइट हो गई, ठीक है। ये क्या होगी, लाइन ऑफ साइट। अब लाइन ऑफ साइट से जो एंगल बनेगा नीचे की तरफ वो क्या होगा, एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है। इसमें क्या होगा, ये वाला जो एंगल रहेगा ये एंगल ऑफ डिप्रेशन रहता है। तो समझ आई पहली बात, एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होता है और एंगल ऑफ डिप्रेशन क्या होता है। तो पहले हम सभी को ये चीज़ पता होनी चाहिए, ये है एंगल ऑफ एलिवेशन, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन। ये नीचे से ऊपर की तरफ बनता है, ये ऊपर से नीचे की तरफ बनता है, ये ऊपर से नीचे की तरफ, ठीक है। बस ये बातों का ध्यान रखना। और उसके बाद वही पंडित बद्री प्रता-, प्रसाद थोड़ा सा नीचे की तरफ, क्लियर। और हमें जो पता होना चाहिए, ये तो आपके सामने क्वेश्चन है, पहले मैं आपको बता दूं, आप सभी को पता ही है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले, है ना, हर हर बोले सोना चांदी तोले, ये आप सभी को आता होगा, ये पिछली वीडियोस में मैंने बहुत करवाया, आप देख लेना, ठीक है। साइन थीटा थोड़ा सा बता देता हूँ, sine theta P by H होता है, कॉस थीटा, क्योंकि मेनली ये तीन सी यहाँ पे हमारा काम चल जाना है, cos theta B by H हो गया और टेन थीटा आपका पी बाई बी हो गया, tan theta P by B, ठीक है। और जो आपको चीज़ें याद रखनी है जैसे थर्टी डिग्री, ठीक है, आप थर्टी सिक्सटी फोर्टी फाइव की वैल्यूज़ याद रख लेना। ज़्यादा आज के जो केस में साइन भी यूज़ हो सकता है, वैसे ज़्यादा मैं यूज़ करता क्या हूँ, जो एंड वाले क्वेश्चन आएंगे टेन थर्टी जो कि वन बाई रूट थ्री होता है, आप ये याद रखो। टेन सिक्सटी ये रूट थ्री होता है, बहुत आपके काम आएगा। टेन फोर्टी फाइव क्या होता है, ये वन होता है। और कोई भी वैल्यू पहले दो तीन क्वेश्चन में तो यही कुछ लगेगा, ठीक है। तो आपको हम सिखाएंगे कि ये जो स्टेटमेंट पढ़ के आंसर्स को कैसे निकालते हैं। एक पहले एक सर्कस आर्टिस्ट है जी, चलो सर्कस आर्टिस्ट है, is climbing a twenty metre long rope which is tightly stretched and tied from the top of vertical pole to the ground, ठीक है। Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground level. Question की एक एक लाइन को ध्यान से पढ़ोगे तो चीज समझ आनी है, ठीक है। पहले हम क्या बनाते हैं, एक ए, एक क्या है इसमें, find the height of the pole. पहले हम बनाते हैं एक पोल, पोल बना दिया तो ये हो गया आपका पोल, ये मैंने पोल बना दिया, ठीक है। A circus artist is climbing a 20 meter long rope which is tightly stretched. अब देखो ये ग्राउंड हो गया, ग्राउंड भी बना दिया हम लोगों ने, ठीक है। और 20 meter long rope, uh, and tied from the top of the vertical pole, यहाँ से टाई किया, top of the vertical pole से टाई किया, from the top of vertical pole to the ground, किसके साथ अटैच किया, ground. Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground level. ये रही रोप, रोप यहाँ से भी है और ये इसके साथ, हम्म, सही लाइन बनाते हैं ये, ठीक है। इसको थोड़ा सा मैं और बना देता हूँ, ठीक है। इसको इसके साथ जोड़ दिया, ये हो गई आपकी रोप। ये क्या हो गया आपका पोल, ये क्या है, पोल है, ठीक है। ये हो गया आपका ग्राउंड नीचे। पूरा सिनेरियो समझने की कोशिश करनी है हम लोगों ने, ठीक है। और इसका ग्राउंड से the angle made by the rope, rope का एंगल, ये होगी आपकी रोप, रोप का एंगल बनाना है किसके साथ, ग्राउंड लेवल के साथ, ये ग्राउंड के साथ कितने डिग्री है, 30 डिग्री, ठीक है। और a circus climbing artist is climbing 20 metre long rope, और रो-, रोप की जो लेंथ है, इस रोप की जो लेंथ है वो क्या है, 20 मीटर लॉन्ग, 20 मीटर लंबी है, ठीक है। तो अब चीज़ों को हमने समझ लिया है, हमें क्या लिखना है, find the height of the pole. इस पोल की यहाँ से लेके ये हाइट कितनी है, हमें ये चीज़ निकालनी है, हाइट है ना। हाइट यहाँ पे किससे दिखाया हुआ है हमने, ये हाइट निकालनी है। और हाइट यहाँ के इसमें क्या है आपके पास, परपेंडिकुलर। इस केस में ये जो हाइट निकालनी है वो क्या है, अगर आप ये 90 डिग्री का एंगल हो गया, ठीक है। अब पहली बात इसमें एक 90 डिग्री ट्रायंगल बनना जरूरी है, तो ये हो गया हमारा परपेंडिकुलर, क्या हो गया, परपेंडिकुलर, ठीक है, परपेंडिकुलर। नीचे क्या हो गया हमारा बेस, और ये क्या हो गया हाइपोटेन्यूज, ठीक है, ये क्या हो गया हाइपोटेन्यूज, ठीक है। अब तुम्हें ऐसी ट्रायंगल ढूंढ जिसमें हाइपोटेन्यूज अब कितना है, एच की वैल्यू क्या है 20 मीटर, ठीक है। अब इस हाइट को ना मैं ऐसे लिख लेता हूँ, एक्स लिख लेता हूँ, हाइट की वैल्यू को मैं एक्स से लिख लेता हूँ। परपेंडिकुलर मेरा क्या है एक्स, और थीटा एंगल कितनी डिग्री दिया हुआ है 30 डिग्री, थीटा कितना दिया हुआ है 30 डिग्री। समझ गए मेरी बात?
और ये थीटा कितना दिया हुआ है? 30 डिग्री। अब तुम्हें वो TRIGNOMETRY उठाना है जिसमें P आता हो, H आता हो। तो ऐसा तो सिर्फ साइन के केस में होता है, क्योंकि साइन थीटा ही क्या होता है? P बाय H। आपको एंड तक याद करा देने हैं। कॉस थीटा क्यों नहीं लिया? क्योंकि कॉस थीटा क्या होता है? B by H। Tan theta क्यों नहीं लिया? क्योंकि ये क्या होता है? P बाय B। ये दोनों हमने इसलिए नहीं लिए। अब साइन थीटा, साइन की वैल्यू क्या है? 30 डिग्री। साथ के साथ हमने याद भी करना है। P की वैल्यू क्या है? ट्वे-, अ, P की वैल्यू x है, H की वैल्यू क्या है? 20। अब याद रखना तुम्हें, साइन 30 कितना होता है? साइन 30 वही होता है जो कॉस का 60 होता है, वही होता है जो कॉस का 60 होता है। कॉस का 60 क्या होता है? हाफ होता है। तो ये वैल्यू हाफ, तो ये भी वैल्यू हाफ, तो ये भी वैल्यू हाफ। तो आपका साइन 30 क्या हो गया? Half equal to x 20। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, 20 इक्वल टू टू एक्स, एक्स की वैल्यू क्या आ गई? 10। ठीक है, एक्स की वैल्यू क्या आ गई? 10। तो आपकी जो पोल की हाइट है, पोल की हमें हाइट निकालनी थी, वो क्या आ गई? पोल की height, height of pole is 10 metre. कितनी आ गई बच्चे? 10 मीटर की इसकी लेंथ आ गई आपके पास। Height of the pole is 10 metre. ये कर दिया मैंने पहला। अब दूसरा पे आ जाओ, ठीक है, ये रहा आपके सामने। अब देखो डायग्राम समझना बहुत जरूरी है। A tree break due to storm, पहली लाइन उसने क्या बोली? एक ट्री टूटा स्टॉर्म की वजह से। And the broken part bend so that the top of the tree touches the ground making an angle of 30 degree with it. पहले हम केस को समझने की कोशिश करते हैं। एक पेड़ है, हरे रंग का पेड़, फीलिंग पूरी लेनी चाहिए, ठीक है। ये हरे रंग का पेड़ है, ठीक है, और ये पेड़ वो कह रहा है कि यहाँ से टूट गया, ये नहीं कहीं दिया कि ये मिडल से टूटा है। अब ये यहाँ से टूटेगा, जब जो ये टूटेगा तो ये, ओ, ये ऐसे टूटेगा तो ऐसे गिरेगा, ठीक है, ऐसे गिर जाएगा, ठीक है, ऐसे गिर जाएगा पेड़। तो हमें क्या निकालनी है, इसकी ये हाइट पूरी निकालनी है। तो ये कुछ पार्ट इधर गिरा, कुछ पार्ट इधर गिरा। तो मेरे को पहले सिनेरियो समझाना था, ठीक है। तो आप देखोगे ध्यान से, अब मैं इसको अलग चीज़ को समझाऊंगा। अब एक ट्री है, ट्री की ये लेंथ है कुछ, कुछ ये गिर गया तो कुछ लेंथ इधर गिर गई। जब ये बेंड होके गिरा तो इसकी लेंथ इसके साथ कितनी डिग्री है, 30 डिग्री। कितनी डिग्री है, 30 डिग्री, ठीक है। The distance between the foot of the tree, distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground, distance between foot, ये क्या हो गया, फुट हो गया, और ये इसका टॉप हो गया। टॉप टच इज़ द ग्राउंड, ये टॉप है, ये ग्राउंड को टच कर रहा है, इसके बीच की जो दूरी है वो कितनी दी हुई है तुम्हें? एट मीटर दी है हमें। कितनी दी है? एट मीटर। हमें क्या निकालना? Find the value of height of the tree. अब हाइट ऑफ द ट्री कहाँ से कहाँ तक? ये एक्स और ये वाई। तो हाइट ऑफ द ट्री क्या आ गई हमारे पास? हाइट ऑफ ट्री। और हाइट ऑफ ट्री कितनी आ गई हमारे पास बताओ बच्चे? X plus Y, X plus Y. अब ये क्या है हमारे पास? एच है, ठीक है जी। ये क्या है? परपेंडिकुलर। नीचे क्या है? बेस, ठीक है। अब थीटा दिया हुआ है थर्टी डिग्री, बी दिया हुआ है आपके पास एट, हाइपोटेन्यूज कितना दिया हुआ है एक्स, परपेंडिकुलर कितना दिया हुआ है वाई। अब निकाल दो जो भी चीज़ निकालनी है। अब वैसे पहले उठाओ साइन थीटा क्या होता है? पी बाय एच, फिर कॉस उठा लो क्योंकि दोनों के इसमें हमें ऐसे ही कुछ निकालना है। फिर कॉस थीटा उठा लो, वैसे तो लेके कुछ भी आप आंसर जैसे मर्जी निकाल सकते हो। B by H, sine theta, sine thirty, P की वैल्यू क्या है आपके पास? पी की वैल्यू वाई, हाइपोटेन्यूज की वैल्यू एक्स पता नहीं। कॉस थीटा देखते हैं, कॉस की थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री लिख दो। बेस कितना है तुम्हारे पास? एट, एच कितना है हमारे पास? एक्स। कॉस थर्टी की वैल्यू याद रखना है तुम्हें, कॉस थर्टी और साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है? सेम, इन दोनों की वैल्यू सेम क्या होती है? रूट थ्री बाय टू, याद रखनी है। वही पहले ही साइन थर्टी कॉस सिक्सटी दोनों की वैल्यू सेम होती है, ये भी याद रखनी है। हमने क्या पढ़ा था? ये क्या होती है? हाफ। कॉस थर्टी की value root three by two equal to eight by X. अब साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है? Half, y equal to X, ठीक है। तो ये निकाल लेते हैं। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे जो x की वैल्यू क्या आ जाएगी? Two y, x equal to two y, ठीक है। अब इधर भी देख लेते हैं, इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करके क्या आएगा? Root three x equal to sixteen, तो x की वैल्यू क्या आ गई? Sixteen by root three, x की value sixteen by root three, तो y की वैल्यू क्या आएगी? अब यहाँ पे पुट कर दो, यहाँ पे ले जाके पुट कर दो। जब यहाँ पे पुट करोगे इसको चाहे आप वन मान लो, ठीक है, तो लिख दो चाहे पुट फर्स्ट अगर लिखना है, ठीक है। X इक्वल टू एक्स की जगह पे मैं क्या पुट करूंगा? Sixteen root three equal to two, two की वैल्यू y हमें पता नहीं है, तो y की वैल्यू टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो y की वैल्यू क्या आ गई? एट रूट थ्री। y की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? Eight divided by root three.
ठीक है, तो x की भी वैल्यू आ गई, y की वैल्यू भी आ गई, x की वैल्यू भी आ गई, y की वैल्यू भी आ गई। ठीक है, x और y दोनों की वैल्यू आ गई। अब जो हाइट ऑफ द ट्री है पूरी वो क्या है, x plus y। Height of the tree क्या है, हाइट ऑफ ट्री क्या है हमारे पास, x प्लस वाई। x की वैल्यू क्या है हमारे पास, sixteen by root three. Y की वैल्यू क्या है आपके पास, एट बाई रूट थ्री। ठीक है, तो ये क्या हो गया, रूट थ्री ऐसे हो गया, फिर सिक्सटीन प्लस एट हो गया, है ना। तो ये क्या है, twenty four root three. Tenth class में तुमने, हमने नाइन्थ में यही सीखा ना कि रैशनलाइज करना है, अंडर रूट नीचे नहीं छोड़ना, इसको रैशनलाइज कर दो, रूट थ्री ऊपर ले लो, रूट थ्री नीचे ले लो, क्या आ जाएगा ट्वेंटी फोर रूट थ्री, नीचे क्या हो जाएगा root three into root three three, three eight ज़ा ट्वेंटी फोर। तो हाइट ऑफ द ट्री आपके पास कितनी आ गई, एट रूट थ्री। अब मेरे हिसाब से रूट थ्री को ऐसे मत छोड़ो, वन पॉइंट सेवन थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो वन पॉइंट सेवन थ्री से जब मल्टीप्लाई करोगे एट थ्री ज़ा आपका ट्वेंटी फोर हो गया, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स और टू फिफ्टी एट, एट वन ज़ा एट और तेरह, और thirteen point eight four metre. Book में तो यहीं तक दिया हुआ है, यहाँ तक ही सही हो जाएगा, पर मेरे हिसाब से आप पूरा निकालो। रूट थ्री की वैल्यू याद रखो क्या होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री, ये याद रखो। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपने ये रहा, एक contractor plans to install two slides, उसने क्या है, दो स्लाइड्स बनाते हैं for the children below the age of five, below five वालों के लिए कुछ, और वो कह रहा है कि एक बना लेते हैं। She prefer to have a slide whose top is at a height of 1.5 metre, जिसका टॉप क्या हो, what should be the length of the slide. कह रहा है जिसका टॉप क्या हो ग्राउंड से, ये हो गया आपका ग्राउंड, ग्राउंड से कितना ऊंचा हो ये 1.5 मीटर, और इंक्लाइंड कहाँ पे हो, 30 डिग्री पे, कितने पे, 30 डिग्री पे। स्लाइड जो करने वाला है, स्लाइड करने वाला वो 30 डिग्री पे हो। ये तो समझ आ गया तुम्हें। और कुछ दिया, हाँ बस इतना ही दिया। Where as for elder, elder जो बड़े हैं ना, एल्डर के लिए, अब एल्डर तो बड़े होंगे तो झूले की जो स्लाइड है वो बढ़ा देगा, क्योंकि वो तो डेयर डेविल्स होते हैं। ठीक है, तो ए, ये हाइट दी है, हाइट 3 मीटर की दी है। ठीक है, तो हाइट कितनी दी हुई है, 3 मीटर की हाइट दी है। ये हाइट कितनी दी है, 3 मीटर की।
दिया हुआ ना, हाइट थ्री मीटर और इसकी इंक्लिनेशन कितनी है? सिक्सटी डिग्री सिक्सटी डिग्री, ठीक है। आ, ये ऐसे बनाते हैं इसके टिप से, ठीक है, इसके टिप से। और ये इसकी जो स्लाइडिंग स्लाइडर है इसकी इंक्लिनेशन कितनी डिग्री है? सिक्सटी डिग्री। कितने डिग्री? सिक्सटी। हमें क्या निकालना? What should be the length of slides in each case. Length of slide निकालनी है दोनों केस की, ठीक है। मतलब आपको दोनों केस में ये वाली लेंथ निकालनी। ये क्या है आपके पास? हाइपोटेन्यूज है दोनों केस में, ठीक है। इसको x मान लेते हैं, इसके केस में y मान लेते हैं। है तो ये क्या है आपका h है, ये क्या है आपका परपेंडिकुलर है। इस केस में ये परपेंडिकुलर हो गया, ये h हो गया, दोनों को अलग अलग ही निकालते हैं। अब वो देखो जिसमें h आता हो p आता हो, h और p किसमें आता है? साइन में। Sine thirty p by h। जो तुम्हें एंगल दिया हुआ है ये मैंने पिछली क्लासेस में समझाया, उसके ऑपोजिट वाला क्या होता है? परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। जनरल सी बात है, एक बात याद आ गई थी। तो साइन थर्टी सामने वाला p क्या है आपके पास? 1.5। h की वैल्यू हाइपोटेन्यूज कितना है अब? x। साइन थर्टी की वैल्यू अभी हम लोगों ने सीखा हाफ होती है। अब फिर साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी सामने वाला perpendicular upon h, sine sixty कितना होता है? रूट थ्री बाई टू, याद रखोगे। साइन सिक्सटी कितना होता है? रूट थ्री बाई टू। सामने वाला p, p कितना है? थ्री, h कितना है? y, h कितना है? y। अब हम निकाल लेते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, x one point five into two, one point five का डबल, x की वैल्यू तीन मीटर आ गई, ठीक है। x की वैल्यू क्या आ गई? तीन मीटर। जो छोटे बच्चों का स्लाइडर है, स्लाइडर की लेंथ की आ गई, छोटे बच्चों का, नन्हे मुन्ने बच्चों का जो स्लाइडर की लेंथ है वो कितनी आ गई? थ्री मीटर। बस ये क्वेश्चन तो एक तरह तुम ये मान के सोचो कि वार्म अप है, ठीक है। ये वो बच्चे हैं जो छोटी चड्डी पहनता था, बड़ी शरारत करता था, याद है हम छोटे होते ऐसे करते थे। हम्म, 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 ये छोटे बच्चों का स्लाइडर, बेल्ट रहेगी इसकी। लो ये शक्तिमान तैयार है। अब देखो इस केस में क्या होगा, ये y हो जाएगा, तो y की वैल्यू रूट थ्री मल्टीप्लाई में भी है और थ्री टू जा सिक्स, तो y की वैल्यू क्या आ गई? Six divided by root three. अब नीचे तो छोड़ना नहीं, रैशनलाइज करो फिर रूट थ्री रूट थ्री, तो y इक्वल टू क्या आ गया? Six root three, root three into root three three, ये हो गया टू, तो y की वैल्यू क्या आ गई? Two root three, two root three, ठीक है। तो अगर आप निकालना चाहते हो तो स्लाइडर की लेंथ निकाल दो उसमें, अब मैंने सिखाया ना आपको रूट थ्री की वैल्यू बच्चे पुट ज़रूर करो। टू इंटू रूट थ्री की वैल्यू याद रखोगे क्या होता है? One point seven three. One point seven three. दो तीन छः हो गया, दो सत्ते चौदह, दो एकम दो, एक तीन, थ्री पॉइंट फोर सिक्स मीटर। ठीक है, इससे ज़्यादा इस स्लाइडर की लेंथ है। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं और ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो द एंगल ऑफ़ एलिवेशन क्या दिया हुआ है, ध्यान से पढ़ोगे। The angle of elevation of the top of the tower, ठीक है, from a point on the ground. अब फिर एक एंगल ऑफ़ एलिवेशन ये हो गया आपका टावर बना दिया मैंने। Angle of elevation of the, angle of elevation किसका? तो टावर के टॉप का। ये टावर हो गया, टावर के टॉप का, ये हो गया उसका टॉप। एंगल ऑफ़ एलिवेशन बनाना है, कहाँ से बनाना है? From a point on the ground. Ground है ये हो गया आपका, और ग्राउंड के ऊपर एक पॉइंट ले लिया मैंने, ठीक है। और which which is thirty metre, thirty metre away from the foot of the tower is thirty degree. जो डिस्टेंस है वो क्या है? तीस मीटर दूर है टावर के फुट से। टावर, ये टावर है, ये टावर का पैर है, टावर के पैर से, ठीक है, टावर के पैर से इसकी दूरी कितनी है? थर्टी मीटर। और एंगल कितना है? थर्टी डिग्री। कितना है? थर्टी डिग्री। हमें क्या निकालना? Find the height of tower. इस टावर की हाइट निकालनी है। हाइट इसको स्मॉल एच के साथ लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये देखो जिसमें ये क्या होता है, ये सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, नीचे वाला क्या होता है, बेस। तो हम लेंगे टेन थर्टी, सामने वाला परपेंडिकुलर, नीचे वाला बेस, क्योंकि टेन में ही होता है परपेंडिकुलर और बेस। टेन थर्टी वैल्यू याद रखोगे वन बाय रूट थ्री। सामने वाला परपेंडिकुलर वो पता नहीं, वो एच मान लिया, बेस नीचे वाला थर्टी हो गया, तो एच की वैल्यू क्या आ गई? Thirty root thirty divided by root three. अब रूट थ्री नीचे तो टिकता नहीं, रैशनलाइज करना पड़ेगा, तो ये क्या जाएगा thirty root three root three root three three ten, ठीक है। तो हाइट क्या आ गई? Ten root three. Ten root three का मतलब ten into one point seven three. Point हटेगा और काम बनेगा। पॉइंट हटाओ, नीचे हंड्रेड लगाओ, ये कट गया इसके साथ, तो हाइट कितनी आ गई? सतारह पॉइंट तीन। हाइट ऑफ टावर कितनी आ गई आपके पास? 17.3 मीटर। क्लियर? ये हो गया आपका क्वेश्चन। अब करते हैं आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। आप लोग समझे, आएगा लास्ट, ये रहा लास्ट। शानदार जबरदस्त जिंदाबाद। फिर से a kite is flying at a height of feeling पूरी लो, at a height of 60 metre above the ground. एक काइट है, बना दो जी काइट, टेंटन है, बना दिया kite. 60 which is flying at a height of 60 metre above the ground. ये होगा ग्राउंड, ग्राउंड से कितना ऊपर उड़ रहा है? 60 मीटर। ग्राउंड से कितना ऊपर उड़ रहा है? 60 मीटर ऊपर उड़ रहा है। उसके बाद the string is attached to the kite is temporarily tied to a point on the ground. इसकी जो स्ट्रिंग है इसको टेम्परेरी ग्राउंड के साथ बाँध दिया। लो जी वेर भाई स्ट्रिंग आ रही है थोड़े सामने, ये लाती आपा काइट नू स्ट्रिंग, धागा बनता, एक धागा लगा दिया है। The inclination of the string, inclination किसका? स्ट्रिंग का, विद द ग्राउंड, ग्राउंड के साथ कितना डिग्री है? 30 डिग्री। ये होगी आपकी स्ट्रिंग। एंड जबरदस्त feeling. Find the length of the string, आ ही ये चीज निकालनी है, लेंथ, स्ट्रिंग की लेंथ निकालनी है। अब मैं इसमें चीजें मिटाता हूँ। काइट उड़ जा, उड़ जा काइट, उड़ जा भाई, ये गया काइट। ओ हो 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 हो, तो ये कुछ ऐसे था, इसमें ये लेंथ कितनी थी? 60 आपके पास। अब ये स्ट्रिंग हटा देते हैं, हमें स्ट्रिंग की लेंथ फाइंड करनी है। ये वाली चीज स्ट्रिंग की लेंथ, इसको हाइपोटे एच ही लिख लेते हैं क्योंकि हाइपोटेन्यूज ही निकालना है हमें, ठीक है। ये चीज़ कितना होगा, ये सामने वाला क्या होगा, ये क्या हो गया आपका परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है। वो उठाओ जिसमें 6 मीटर हटा दो ना, तो कंफ्यूजन ना रहे। पी हो और एच हो, ऐसा किस केस में होता है? साइन के केस में। साइन 30, सामने वाला परपेंडिकुलर, नीचे वाला हाइपोटेन्यूज, यही है ना सारा। 30 metre which is 60 metre above the ground. तो साइन 30 क्या होता है आपका? Root three by two. Sine thirty cos sixty ये ऑपोजिट होते हैं एक दूसरे का, ठीक है। आ, ये kite is flying at height of 60 metre above the ground. एक बार देख लो, the string is attached temporarily to the, the inclination of string with the ground is 60 degree. ओ 30 डिग्री नहीं है, ये कितना डिग्री है? 60 डिग्री, 60 डिग्री है।
ये फिर यहाँ पे साठ। साठ डिग्री ये है, हमने क्या ले, साठ साठ, दोनों साठ साठ है। साठ डिग्री है। साइन सिक्सटी की वैल्यू वही होती है बार बार सिखाया आपको जो साइन, जो कॉस थर्टी की होती है, जो किसकी होती है, कॉस में थर्टी की। और इन दोनों की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू। तो कर दो इसको रूट थ्री बाई टू। सामने वाला परपेंडिकुलर परपेंडिकुलर ये हो गया, कितना हो गया, सिक्सटी। एच फाइंड करना है, एच की वैल्यू निकाल दो, सिक्सटी इंटू क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, root three H one twenty, H की value one twenty divided by root three. अब ऐसे तो रहता नहीं, इसको करना पड़ेगा रैशनलाइज, रूट थ्री ऊपर रूट थ्री नीचे, वन ट्वेंटी रूट थ्री नीचे, root three into three three, forty आ गया। तो आपका आंसर क्या आ गया, फोर्टी रूट तीन। ये क्या निकला, length of the string, length of string. Clear, ये होगी आपकी लेंथ ऑफ स्ट्रिंग। अब इसको 40 रूट थ्री को मल्टीप्लाई कर दो 1.73, चार से करो, चार तीय बारह, चार सत्ते अठाई, उनतीस, ठीक है, six point six nine two zero point कितने डिजिट के बाद, दो के बाद, ठीक है। तो ये क्या होगा, sixty nine point two zero metre. समझ गए, ये होगी आपकी लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, ठीक है। तो I think ये आज की क्लास के क्वेश्चन हम करते हैं समाप्त। मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। तो करते हैं इस वीडियो को समाप्त। बोलो जय सिया राम। अपने दोस्तों से यार वीडियो को जरूर शेयर करना। Thank you, जय हिंद।